हमें सघर करेंगे सट्यराओ पार्क प gedacht अगिता में इसका हर एकसाइड ये होगोगे एकसाइड श्क्राइड एटी मीटर कौरणर इस कौनरी दिये सफझा और प्रक्राट अपिट हट्राओर वार्ण चौर्ण आड़ एक फ्लावर दाट कर रेडियस 14 मेटर यहां से लेकर यहां तक यह है 14 मेटर फाइंड पर यह पाय्निंग पार्ट के डिमेंन इंग पार्ट को पार्ट का एडिया धुल्ने यहां पर इसका एरिया दूना हो गया हम लोग एसे दूनेंगे अब पहले लिखते हैं आपर एरिया आफ दपार्ट अफ दपार्क स्क्वार का एरिया क्या होता है साइड इंटू साइड यह जगा तो 80 इंटू 80 मीतर स्क्वार के यह जगण सिक्स थाउजन पूर हंडर्ड मीतर स्क्वार कि यह हुगा अब यहां पर यह पार्क करें जाइद है इस शर्कल का एरिया दूना हो इस साथ गार माननके चलते हैं अनके यह यह एक चल्थीं एक सरकल अगर हम लोग इसे एक साथ जो रहेतों क्योंकि एक सरकल को चार पार्ट में तोड़ गये है यहां पर इसे हम लोग इसका एरिया धूनते हैं तो एरिया आफ पार्ट होगे 6400 मीटर स्क्वार एरिया ओफ प्र ओल्ड़ दा काट्रेंज क्वाद्रेंज तो से अम लोग ऐसे दूनें के अब यहां पर हम लोग एरिया ओफ सरकल का फॉर्मुलेसर लोग दूनेंगा पाई इंटू डेडियस स्क्वार्ड श्कॉर्ड यूनित्स यह ओटाए अब यह चारों कम लाग एक साथ जो रहें गोंग तो एक सरकल ही बन जाए स्क्वार्ड श्क्वार्ड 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 यह होगा 308 अब 308 इंट्टू हम लोग करते हैं यह होगा 616 तो 616 मीटर स्क्वाइर हो गया इसका एडिया यह चारो सरकल यह चारो एक सरकल का एडिया चारो कॉर्णर के जो फ्लावर बैचल उसका एडिया हो गया टोटल एडिया अब हम लोग लिखते हैं आप एरिया ओफ रिमेनिंग पार्ट अबिक यहां पर यहां सब यह यह चारो कॉर्णर जहां पर फ्लावड वैच्स हैनल लिक्ते एरिया ओफ रिमेनिंग पार्ट अफ़ पार्क कर दो कि यह हो जाएगा 6400 माइनस 616 मीटर स्क्राइब कर देंगे यह हो जाएगा 10-6 हो गया पर 4 9-1 हो गया यह पर 8 9-1 हो गया यह पर 8 13-6 7 हो गया और यह हो गया फाइब तो 5784 मीटर स्क्राइब हो गया इसका एड गया इसका और सुन्साइब चांसर अंसर खून्सों एंसर फिर्स एंसर ने अन्स विडियो पिस रस्क्राइब में चानल थांक यह सो नंच वर वच्छिए